Hello all of you, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपका जो DRDO का रिजल्ट है वो एक्सपेक्टेड कब तक है कि वो आ सकता है। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पहले कवर कर लेते हैं। टेक्नीशियन का तो रिजल्ट जो है DRDO ने जारी कर दिया है। अब बात है कि आपका जो DRDO ceptam 10 का रिजल्ट है, जिसमें आपका ए एंड ए, स्टेनोग्राफर, इन सब का जो रिजल्ट है वो आखिर कब तक आएगा। तो सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखेंगे इस वीडियो में, देन हम एंड में बात करेंगे कि आपका रिजल्ट जो है कब तक एक्सपेक्टेड है कि आ ही जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। So starting with the important points of DRDO notification, ये हमारा कब का है? नवंबर 2022 का है। आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट था वो आपका 7 नवंबर 2022 से स्टार्ट हो गया था। लास्ट डेट आपकी 7 दिसंबर 2022 थी। वैकेंसी कितनी आई थी? आपकी जो वैकेंसी थी वो 1061 था, ठीक है। और फिर एग्ज़ाम डेट आपका 20 मार्च 2023 तक आपका जो है एग्ज़ाम चला था, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं DRDO टेक्नीशियन ए की। अब देखिए हम लोग एक एस्टिमेट लगा रहे हैं कि टेक्नीशियन का इतने टाइम पे एग्ज़ाम हुआ था, इतने दिन बाद रिजल्ट आया था, तो ceptam का जो आपके ए एंड ए स्टेनोग्राफर वगैरह हैं तो उनका रिजल्ट जो है कब तक आ सकता है। तो अगर हम लोग देखें एक नज़र कि टेक्नीशियन ए DRDO का जो रिज़ल्ट है वो कब आया था, पेपर कब हुआ था उनका, तो उनका नोटिफिकेशन जो है DRDO टेक्नीशियन ए के लिए इस नोटिफिकेशन को ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त 2022 को जारी कर दिया गया था। इसमें कितनी वैकेंसी थी? आपका जो DRDO टेक्नीशियन ए था उसमें नंबर ऑफ वैकेंसी 826 था। एग्ज़ाम कब हुआ था उनका? उनका एग्ज़ाम 6 से 11 जनवरी के बीच में हो गया था। रिज़ल्ट उनका जारी कर दिया गया था 21 फरवरी 2023 को। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं कि जब उनका 6 से 11 तक एग्ज़ाम चला तो उनका जो है कितने दिन बाद आपका रिज़ल्ट आया। आपने अगर यहाँ से ये कैलकुलेट कर लिया है तो आप जो है ईज़िली ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका जो रिज़ल्ट है वो आपका अब आ सकता है कभी भी, ठीक है, किसी भी वक्त आपका 15 अप्रैल के बाद रिज़ल्ट आ सकता है, ठीक है। तो अब बहुत हाई चांसेस बन रहे हैं आपके रिज़ल्ट आने के। देखिए मेरे को अगर ऐसा लग रहा है कि एक्सपेक्टेड जो है आपका रिज़ल्ट वो आपका अप्रैल के लास्ट वीक में आएगा, ठीक है, लास्ट वीक ऑफ अप्रैल जो है आपका रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो DRDO ceptam 10 की बात करें तो एक्सपेक्टेड रिजल्ट डेट तो अप्रैल के लास्ट वीक में पूरा 100% लग रहा है। बाकी फिफ्टींथ अप्रैल के बाद कभी भी रिजल्ट जो है वो आउट हो सकता है, ठीक है। बाकी कोई न्यू update मुझे मिलती है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। बाकी तो मैंने अभी DRDO के साइट पर मैंने गई तो अभी कुछ नया update वहाँ पे जारी नहीं किया गया रिजल्ट को लेकर के। तो रिजल्ट तो ऐसा लग रहा है कि अप्रैल लास्ट वीक में ही आएगा, क्योंकि हमने टेक्नीशियन ए का भी देखा, उनकी भी यही कहानी देखी हम लोगों ने कि जब पेपर ख़त्म हुए तो उसके कुछ दिन बाद फरवरी में रिज़ल्ट जारी किया गया था। चलिए, thank you so much for watching this video. अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you so much once again for watching this video.